जय श्री महांकाल जय श्री महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से आपको बहुत स्वागत है और आपको बहुत आभार है आप जो प्यार और सपोर्ट आपके अपने चैनल को प्रदान कर रहे हैं आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद दो यह बात अगर आपको पता लग जाएगी तो शायद आप अपने जीवन में वर्तमान इसका ल्यूग में बहुत बड़ी बड़ी परिशानियों से बस सकते हैं वो बाते कौन सी थी वो बातों में कौन सी साउधानिय थी उन बातों को कैसे हम फोलो करें या आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है चुकि रावन हमारे समाज में एक नेगेटिविटी का नेगेटिविटी है नगारत्मक्वाव में क्योंकि भगवान राम उनने मासित्ता का हरन किया था लेकिन उसके साथ वो एक प्रकार्ण पंडीत थे वो एक बहुत बड़े जोतिशी थे और उन्होंने शिव तांडो लिखा है और उन्होंने बहुत सारी ऐसी बाते हमारे जीवन से जुड़ी हुई ही बताई है जिससे हमें कुछ सीखना चाहिए तो पूरी बातों पर इस वीडियो में चर्चा करेंगे और ये बाते बताने का मकसद सिर्फ इतना सा है कि आपको एक सही जानकारी मिले जिससे कि आप इन बातों को समझ कर शायद जीवन में किसी परिशानी से किसी तक्निव से बज सकते हैं तो वो बाते कौन सी है पूरी वीडियो में हम उसी विशे पर चर्चा करेंगे इस वीडियो को पूरा और अंत तक देखे अगर ये वीडियो आपको कहीं भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना अगर अगर चैनल पर बताईगे जानकर ये अपको अच्छे लगते हैं तो चैनल को की थी कि कभी भी किसी को अपने आर्थि घाटे वरतमान में यदि हो रहा है या कभी भविश में हुआ हो या भविश में भी होने वाला है जो संभावित हैं कभी भी उस घाटे के बारे में किसी को नहीं बताना चाहिए तो कि रावन का इसा माना था कि जैसे हम किसी को हमार घाटे और आर्थी गुरूर से चीजों को बताना शुरू कर देते हैं तो समाज में मुख्यता लोग हम पर विस्वास करना कम कर देते हैं दूसरी बात है विस्वास के साथ साथ लोग हम हम से इर्षा करना शुरू करते तो इसलिए कभी भी हमने आरथी घाटे को ik Kannily को भी बताने से जितना हो सक्यों देना हमें बचना चाहिए दोस्तों, दूसरा होता है अपने रहस्य, ये बात रावण ने इसलिए बात कही थी, क्योंकि रावण का एक रहस्य था जो कि नाभी में अमरत शुपा है, वो रहस्य बहुत सिर्फ दो-तीन लोगों को इस पता था, और उस वजे से, उस रहस्य को किसी को भी ना बता मतलब उसमें एक बात इंक्लूट करें कि वो रहस कभी किसी को न बताएं, वो रहस जैसे पब्लिक डॉमिन में या किसी एक अन्निवक्ति बता होता है तो वो हमारे लिए हानी दायक हो जाता है, जिसने कभी भी जो गोपनी बाते हैं उन्हें गोपनी रहने दे, तो कि अगर वो गोपनी रहेंगी तो वो हमारे लिए बहुत पॉजिटिव रहेगा, तीसरी बात होती है, महिला और पुरुष पती-पत्नी के बीच की जो बाते हैं, कभी भी वो बाते सामाजी या पब्लिक डॉमिन में नहीं बताना चाहिए, जितना खुसा के बचना चाहिए, अपन में चलाए